देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें एवन टीवी नियूज साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन अलवर्जिली के भयाडी गाओं में एक स्कूली छात्रा से गैंगरेप का मामला सामने आया इस घटना के बाद इलाके का माहोल बहुत तनाव पुरुण हो गया तो वहीं घटना की सूचना पाकर बस्पा प्रतियाशी जगत सिंग बडोदा मेव थाने पहुंचे और 24 घंटे में आरोपियों की गिरफतारी नहीं होने पर धरना देने की चेताम निदी तो वहीं इधर पुलिस ने दुशकर्ण पीडिता का समाने चिकत साले में मेडिकल करवाया और इसके बाद बस्पा प्रतियाशी जगत सिंग ने पीडिता से मिलकर न्याय दिलाने का आशवाशन दिया अस्पताल में मेडिया से रूबर हुए जगत सिंग ने कहा कि रेप के मामले में पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कारेवाही नहीं की तो वे खुद कोई सक्त कदम उठाएंगे आरे पास दूसरे तरीके उनको समझाने के अब क्या किया जाए हम इस अत्याचार को हमारा समुदा एस अत्याचार को कब तक जहन करता रहे हम नीज जहन करें और इसी खबर पर और अधिक जानकारी के लिए एवन संबाद अता चंदर्शेखर हमारे साथ फोन लाइन पे मो मामला है जिए जुशकरम का मामला हुआ है एक दलित चात्रा के साथ दस्वी की चात्रा है पुलिस में अलगी मामला भी दर्च दिया है और दो आरोपियों को ग्रफतार कर लिया है इस मामले में लेकिन 28 जनवरी को यहाँ पर विदान सबा चुनाओं होने जा रहे है काउं होईगी उसके पहले जो राजनिती यांती है यह इस केस पर आकर नेवर हो चुकी है बहुजन समाज पार्टी के प्रफियाशी जिनने पुलिस परशाशन को और सरकार को चेताव नहीं दी है अगर तुबिस गंटे के अंदर एक जो मुख्यार रोपी है वो अरेश्ट नही कर रही तकनिकी खामी के चलते चंदर शेखर तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पाई लेकिन आपको बता दें इस इलाके में तनावपुर्ण माहोल बना हुआ है और लगतार आरोपियों को गिरिफतार करने की मांग चल रही है